हरे कृष्ण फ्रेंड्स जी, मैं कान्हा घनश्याम दास और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल ISKCON JPS. तो स्वागत है आप सभी का। सबसे पहले आज कुछ प्रश्न आया हुआ है मेरे पास कि गाय का जो स्किन होता है, गाय का चम्र, वो अपवित्र है, लेकिन वैष्णवगण, जितना भी वैष्णवगण होता है, उस गाय का स्किन को, <coughs> चम्र को मृदंग के रूप में क्यों यूज़ करते हैं, ठीक है। तो चलिए आज हम लोग इस क्वेश्चन को चर्चा पे लाते हैं। हरे कृष्णा। तो आइए हम चर्चा करते हैं ये गाय का स्किन को यूज़ कैसे होता है। एक्चुअली देखिए, हम लोग सनातन धर्म में विश्वास रखते हैं एवं सनातन धर्म को फॉलो भी करते हैं, क्योंकि हम लोग खुद सनातन हैं, ठीक है। तो सनातन धर्म में कुछ ग्रंथ वगैरह होता था, ग्रंथ वगैरह जैसे कि वेद, ऋग्वेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद, सामवेद, ठीक है, बहुत सा उपनिषद भी हैं। तो एक्चुअली वो है क्या, आपको मैं शॉर्ट से शॉर्ट्स एकदम हल्का से समझाता हूँ। देखिएगा, कोई भी हम लोग इलेक्ट्रॉनिक्स पार्ट्स खरीदते हैं, इलेक्ट्रॉनिक्स पार्ट्स नहीं, मतलब इलेक्ट्रॉनिक्स कोई इंस्ट्रूमेंट, कोई टाइप्स वगैरह कुछ खरीदते हैं, जैसे कि टीवी वगैरह हो गया, मोबाइल हो गया, लैपटॉप हो गया, जो भी हम लोग मार्केट से खरीदते हैं ना, तो देखिएगा उसके साथ एक मैनुअल बुक भी मिलता है कि कैसे इसको हैंडल किया जाता है, क्या फीचर्स है, क्या नहीं है, डिटेल्स के बारे में दिया जाता है ना। ठीक उसी तरह हम लोग का जीवन का, मनुष्य जीवन का वो मैनुअल किताब है। वेद, उपनिषद, गीता, भागवत, रामायण, ठीक है, वो हम लोग का जीवन को किस तरह से निर्धारित किया जाता है, किस तरह चलाना पड़ता है, किस तरह यूज़ करना पड़ता है, उसके लिए ये मैनुअल किताब है हम लोग के लिए, ठीक है। तो आइए हम लोग चर्चा करते हैं। तो वेद में ऐसा दिया गया है कि गाय का चमड़ा अपवित्र है, लेकिन उसको मृदंग बनाने के बाद उसको यूजली करते हैं वैष्णवगण, क्योंकि वेद में बोला गया है। तो वेद का हर बात को लकीर मान के हम लोग को चलने पड़ता है। जिस तरह हम आपको बोले मैनुअल, ठीक है, मैनुअल बुक, उसी तरह जीवन को इसी तरह से आगे बढ़ाने के लिए धार्मिक ग्रंथ को फॉलो करना पड़ेगा। यही होता है धर्म, ठीक है। भगवान के बनाए हुए कानून के रास्ते पे चलने को धर्म कहते हैं। तो वो वेद में ही वर्णन है कि गाय का चमड़ा अपवित्र है, लेकिन उसको यूज़ में जो आपको मृदंग हो रहा है वो शुद्धि है, वो प्योर है, वो शुद्ध है, क्योंकि वो वो वस्तु यूज़ कहाँ हो रहा है, ठीक है। यूज़ भी बहुत गुरुत्वपूर्ण चीज़ होता है, यूज़ कहाँ हो रहा है वो वस्तु, ठीक है। जैसे एक छुरी में मर्डर भी होता है और वही छुरी में ऑपरेशन भी होता है, समझ में आ गया। तो वस्तु, काल, विचार और यूज़ कहाँ हो रहा है, तो इसीलिए भगवान के ऊपर यूज़ हो रहा है तो वो शुद्ध बोला गया है वेद में, कोई अपने मन से नहीं, वेद में, ठीक है। उसी तरह देखिए दांत, ये एक हड्डी है, इसको अपवित्र माना गया है, लेकिन शंख को, वो भी एक हड्डी है, उसको पवित्र माना गया है वेद में। इसीलिए हम लोग सनातन धर्म के अवलंबी जो होता है, सनातन धर्म को फॉलो करने वाले शंख को पवित्र माना जाता है, ठीक है। जिस तरह विश्वास, ठीक है, कोई बोल सकता है कि धर्म is one kind of faith, ठीक है, बोल सकते हैं dharma is one kind of faith, obviously right, dharma is one kind of faith, विश्वास, ठीक है। जैसे अब जब इस धराधाम में पैदा लिए, जैसे मेरा बात कर रहा हूँ, मैं जब इस धराधाम में जन्म लिया तो उस समय में मैं अज्ञान था, बच्चा था, मैं कौन, मैं क्या, मैं कहाँ से आया हूँ, कुछ हमको ज्ञान नहीं था। फिर धीरे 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 जैसे मेरा उम्र बढ़ता गया, मेरा ज्ञान आते रहा, तो मम्मी देखा, मम्मी ये मेरा मम्मी है, मम्मी देखा या पापा कौन, पापा ये है, कोई डॉक्टर आके नहीं दिखाया कि मेरा पापा कौन है, और ना ही मेरा डीएनए टेस्ट कराया गया कि मेरा पापा कौन है, और ना ही मैं मम्मी से पूछा कि ये मेरा पापा है कैसे, हम मान लें कैसे, आप डीएनए टेस्ट कराओ, ऐसा कोई बात था नहीं था ना, किसी का साथ नहीं ऐसा नहीं होता है, क्योंकि मम्मी जो बोल दिया वही हम लोग एज इट इज़ मान लेते हैं। उसी तरह वेद में जो बोला गया है उसको मानना ही पड़ेगा, सारी संस्कार में इसको एकदम विस्तारित रूप से ग्रहण करना ही पड़ेगा, क्योंकि वेद हमारे माँ है, वेद वेदांत, ठीक है। उसी तरह शंख जो है ना, शंख भी हड्डी है लेकिन वो पवित्र है। अस्थि, एक, एक, एक मरा हुआ इंसान का बॉडी का जो राख का जो अस्थि मिलता है वो अपवित्र है, है ना, लेकिन शंख पवित्र है। हिरन का मांस अपवित्र है, लेकिन हिरन का चमड़ा में आसन बना के उसमें पूजा में यूज़ होता है। तो ये जैसे जैसे बोला गया वेद में उस चीज़ को हम लोग फॉलो करते हैं। जैसे उच्चतम संन्यासी, उच्चतम संन्यासी होना क्यों, उच्च से उच्च कोटि के संन्यासी हो, लेकिन उसका मल मीन्स उसका पोटी, उसका मल अपवित्र ही माना जाता है, लेकिन गौ का मल पवित्र माना जाता है, क्योंकि इसमें वेद में दिया गया है, ठीक है। तो वेद का बात हम लोग को यथारूप से मानना ही पड़ेगा, क्योंकि यही हमारा जीवन का मेन उद्देश्य है कि भगवान के बनाए हुए रास्ते पर चलना, और ना कि खुद का मनगढ़ंत कहानी बना के फलाना है, ये है, वो है, ये है, कुछ नॉलेज है नहीं, फलाना ये है, वो है, ठीक है। तो वेद वेदांत गीता भागवत पढ़ना होगा, जानने होगा सनातन धर्म है क्या, ठीक है। हिंदू धर्म हिंदू धर्म क्या कोई चीज़ नहीं है। हिंदू धर्म नाम आया आपका सिंधु नदी का उस तरफ से। सिंधु नदी जो आप सिंधु नदी का उस साइड में उस उसमें जहाँ पर उस उस टाइप के इंसान लोग, उन लोग का ह सौ ये क्लियरली नहीं आता था, ठीक है। तो वो लोग जब क्रॉस करके आया, सिंधु नदी क्रॉस करके आया भारत पे आक्रमण के लिए ना, तो लोग इंडू, इंडुआ, इंडुआ इस तरह से बात करता था। मतलब सिंधु सौ नहीं बोल सकता था, इंडुआ। तो तभी हिंदुस्तान नाम रखा गया, ठीक है ना। हिंदू, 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 एक्चुअली नाम सिंधु, सिंधुस्तान, लेकिन उसको इंडू, इंडू कर रहा था, हिंदू, इंडुआ, हिंदुस्तान, ठीक है। तो उसी तरह हिंदू नाम पड़ा, यहाँ पर हिंदुस्तान नाम पड़ा। बाकी ये सनातन धर्म का अवलंबी, सनातन धर्म फॉलो करना हम लोग का काम है। सनातन धर्म का ना आदि है ना अंत है, और किसी धर्म के बारे में आलोचना भी हमको करना नहीं है और ना कि आप लोगों को करना है, क्योंकि हम लोगों को शिक्षा दिया जाता है दूसरे धर्म के बारे में आलोचना नहीं करने का। मैं पहले अपना घर को देखूंगा, मेरा अपना घर में क्या प्रॉब्लम है, क्या है, क्या नहीं, इसको सॉल्व करूंगा। मैं दूसरा के घर में क्यों सॉल्व करने जाऊँ, यही ना। तो नहीं, दूसरा धर्म का आलोचना नहीं करना है। सनातन धर्म के बारे में प्रचार होता है, इस्कॉन सनातन धर्म का प्रचार भी कर रहा है और हिंदुत्व को भी ज़बरदस्त तरीके से फॉलो करवा रहा है। और पहले से ज़्यादा अभी बहुत सब हिंदू के घर में गीता भी रखने लगे हैं। पहले तो गीता नहीं रखते थे, डरते थे कि गीता रखने से महाभारत युद्ध उसी तरह हो जाएगा, लेकिन गलत फहमी है, ऐसा ऐसा कोई बात नहीं। गीता स्वयं भगवान है, जिसके घर में आ जाता है वो घर पवित्र हो जाता है एवं सात पुरुष भी पवित्र हो जाते हैं, ठीक है। तो आशा करते हैं आपको आंसर दे सके हैं। तो और कोई भी क्वेश्चन अगर होगा तो आप लोग ज़रूर सेंड कीजिएगा कमेंट बॉक्स में, और मैं कोशिश करूँगा आपका क्वेश्चन का आंसर देने का। हरे कृष्णा। सब खुशी से रहिए, आराम से रहिए, हरिनाम कीजिए और साधु संग कीजिए। आसनसोल मायापुर जाइए, आसनसोल में भी इस्कॉन मंदिर है, मायापुर में भी इस्कॉन मंदिर है। आसनसोल में तो अभी स्टार्टिंग हुआ है, जगन्नाथ बलदेव सुभद्रा रानी का विग्रह है, मूर्ति है। आप लोग दर्शन कीजिए और लाइफ को धन्य बनाइए, ठीक है। आशा करते हैं मैं आप लोगों को समझा सका हूँ। हरे कृष्णा। अगर कुछ छोटा भाई से कुछ गलती हो चुका है तो क्षमा कर दीजिएगा। हरि बोल।